हेलो गाइज नमस्कार आप सभी लोगों को हमारे हेल्थ एजुकेशन चैनल पर स्वागत हैं आप सभी लोगों को यह नॉलेज अच्छा लगे तो फ्रेंड्स इसे लाइक सब्सक्राइब शेयर जरू कर दें वेल आइकन को दबा दें इससे आने वाली वीडियो आपको मिल स पेर में हम आपको होता है वो हम आपको बताते हैं मिंस दाय पर में पिछे पोस्टीरीडियर में pain होता है means उपर से नीचे होता है नीचे से उपर हो सकता है ठीक है फ्रेंट्स इसमें क्या नर्व compress हो जाती है जो compressed nerve होती है वो L4 या S1 होती है तो इसका चोटा-चोटा मनलब definition जान ले जाए सियाटिका is commonly used to describe radiating leg pain it is caused by inflammation or compression of the lumbosacral nerve root L4 S1 forming the sciatica nerve means कहने का इसमें जो lumbosacral nerve होती है उसका root जो होता है वो L4 S1 यह compress हो जाती है जिसकी वज़ा से हमारे पैर में back side में posterior region में pain feel होता है ठीक है कभी-कभी तो कम होता है तो इसको ठीक करने के लिए हम आपको कुछ homeopathic medicine बताते हैं जिसका differentiate करके बताएं कि राइट साइड में पेन होता तो कौन से medicine लेनी है लेफ साइड में pain होता है तो कौन से medicine लेना है पेन के बारे में करते हैं सबसे पहले part second CRT का pain अब CRT का pain जो होता है यह लेग में होता है ठीक है राइट लेग में या फिर लेफ्ट लेग में तो अब इसमें प्रोब्लम कहां थी पीछे साइड में मना फ्रंड पे नहीं आता है पोस्टीर रीजन से पेन स्टार्ट होता है कमर के पास हो नीचे तक जाता है जिसमें CRT के नर्फ जो होती है कंप्रेश हो जाती है ठीक है आगे देखें medicine कैसे distribute करने CRT क्या हो गई left sided pain है means left side leg जो है यह अब यह जो left sided pain है अगर बाएं पैर में better for moment means moments उसको अराम मिलता है तो इसकी दो medicine हो जाती है अगर yes मिलता है तो restox medicine देंगे ठीक है अगर better for moment means चलने फिरने से उसको अराम नहीं मिलता है तो हम इसको देंगे Colosin next इदार आया जाते हैं अब right side leg की बात हो रही means right दाया पैर में अगर pain होता है तो यह patient से पूछा जाता है कि better for moment तो अगर better for moment means उसको चलने फिरने से आराम मिलता है तो इसमें भी further 2 division करते हैं no तो उसमें no अगर better for moment है तो उसके बाद further 2 division करते हैं पहले देखते हैं irritable है patient या नहीं अगर है तो उसको ब्राइन या अलवा देंगे अगर irritable नहीं है तो उसको हम max house देंगे फिर उपर आपने better for moment yes means उसको लाइको पोडियम देंगे कि फिर देंगे कि फ्रेंट